जेसीबी से आज घर पर खजाना निकलेगा, पुरखों का खजाना, और ऐसा खजाना जिसकी कीमत आंकी नहीं जा सकती। इसी के नीचे दबा है वह खजाना, और अभी आप देखेंगे कि कैसे निकल रहा है। अब वह खजाना इतना बड़ा है कि उसके लिए मैन पावर, यानी अगर मेहनत करके निकाला जाए तो निकल नहीं पाएगा, इसलिए जेसीबी मंगाया है और अब यह लोग उस खजाने को निकालेंगे। बड़ा आनंद आएगा दोस्तों, हमारे दादा के दादा के समय का वह खजाना गड़ा हुआ है, ढकता गया, गढ़ता गया, मिट्टी पड़ती गई, लेकिन आज उसको उजागर करना चाहूंगा। यदि आपके पास भी ऐसा खजाना हो तो कृपया उसे जरूर बाहर करें। तो एक खजाना यह भी था, देखिए अब यह टूट गया है। इससे आटा की पिसाई होती थी, बैल से आटे की पिसाई होती थी। एक भाग इसका नीचे वाला खत्म हो गया है, और नहीं, यह नीचे वाला है, ऊपर वाला खत्म हो गया है, और यह अभी आधा हो गया है। चलिए भैया, शुरुआत, खजाने की खोज शुरू होने जा रही है। और यही है, ये हमारा घर है, आप इसे देख ही रहे हैं, आप परिचित हैं हमारे घर से। तो ढूंढा जा रहा है कि कहाँ है खजाने की खोज। टोले मोहल्ले के लोग भी आ गए हैं, दिवाकर आ गए हैं, निखिल आ गए हैं, और लोगों में उत्सुकता है, संजय भी आ गए हैं कि खजाना आखिर निकल कैसे रहा है। बहुत दिनों से उत्सुकता थी इस खजाने को निकलवाने की, संजोग नहीं बन पाया, लेकिन आज वह शुभ मुहूर्त आ गया है जब खजाना निकलेगा। हमारे घर वैवाहिक कार्यक्रम भी है, तो मैं चाहता हूं कि जो पूर्वजों का खजाना है उसे बाहर किया जाए।
अब बुलडोजर अपने एक्शन में आ गया है। खजाना ढूंढना है, किस तरफ है और कितने आकार में है। खजाना ऐसा जिसकी कीमत रुपए में नहीं आंकी जा सकती।
का पता लग रहा है कहाँ है। देखिए भैया,
आप देख रहे हैं धीरे धीरे यहां लोगों की भीड़ बढ़ती जा रही है।
हमारे अग्रज हैं झारखंडे यादव जी आ गए हैं।
एक कौतूहल कि
मैं बताना चाहूंगा कि यहाँ खजाना गड़ा है पुरखों का,
दुबे जी के घर पर बुलडोजर कैसे चल रहा है,
और इसको आज हम लोग इस इस खजाने का आकलन नहीं किया जा सकता कितने का है।
कुछ हुआ है क्या? यह सीएम योगी का बुलडोजर तो नहीं?
क्या पता, पंगा लेते रहते हैं, इनका भी स्वभाव है, लड़ते रहते हैं, हो सकता है।
उजाले का समय था, खजाने को बहुत ले आए थे। कैसे कैसे ले आए होंगे उसके बारे में भी हम बताएँगे।
जो चाहने वाले होंगे वह आहें भरेंगे, कहेंगे आदमी तो अच्छे हैं, ठीक नहीं हो रहा है, ऐसा योगी को नहीं करना चाहिए। और जो लोग जलन की भावना रखने वाले होंगे वह कहेंगे आज पता लग गया है, यह तो होना ही था। देखिए हमारे घर की सीढ़ियां हैं, अब यह लग रहा है कि सीढ़ियां भी टूट सकती हैं खजाने को निकालने में। एक बार जेसीबी चालक ने फिर से सीढ़ियों को बचाने का प्रयास किया, किंतु सीढ़ियों के कुछ ईंट इसमें नुकसान हुए हैं। एक तरफ खड़ंजा जिस पर बुलडोजर यानी जेसीबी खड़ा है, दूसरी तरफ हमारा मकान और एक तरफ जो चूना कली किया हुआ मकान आप देख रहे हैं, जिस पर मोटरसाइकिल खड़ी है। यह सत्यनारायण पहलवान, स्वर्गीय सत्यनारायण पहलवान जी का घर है, जो अब नहीं रहे, बड़े पहलवान थे। तो जेसीबी लगातार टच कर रही है कि खजाना कहाँ है। एक बड़ी चुनौती है जेसीबी चालक के सामने कि खजाना सुरक्षित निकलना चाहिए। खजाना यानी पूर्वजों की धरोहर। हमारे पूज्य पिताजी को कई बार आपने वीडियो में देखा है, जिनका नाम श्री मार्कंडेय दुबे। वाराणसी और गाजीपुर की सीमा पर, वाराणसी जनपद की परिधि में गंगा और गोमती के पवित्र संगम पर मार्कंडेय महादेव धाम है। बताते हैं जिनको पुत्र रत्न की प्राप्ति नहीं होती वह लोग जाते हैं, वहां दर्शन करते हैं। दर्शन करने के उपरांत उनकी मनोकामना पूर्ण होती है। हमारे दादी जी और दादाजी दोनों लोग मार्कंडेय महादेव जी के धाम पर पहुंचे थे पुत्र रत्न की प्रत्याशा में। हालांकि हमारी तीन बुआ लोग थीं। अब यह है कि लड़का चाहिए, बिना लड़के के मुक्ति तो होगी नहीं। तो और यही हाल हमारा भी है, चलिए हम उसे भी बता देंगे। तो वहां से आने के बाद हमारे पिताजी का जन्म हुआ तो उनका नाम रखा गया मार्कंडेय। यह एक ऐसा पवित्र धाम है जहां से यमराज भी वापस हो गए थे। एक बड़ी महिमा है और देश विदेश से लोग वहां आते हैं। तो यह रहा हमारे पूज्य पिताजी का जन्म के बारे में मैंने बताया। और फिर बुलडोजर इसे मुँह नोचवा भी कहते हैं लोग देहात में। मुँह नोचवा एक बार आया था तो देखिए सीढ़ियाँ बचाने का प्रयास इसका चालक कर रहा है और खजाना निकलेगा। उधर से सृष्टि देख रही है, वो हमारा घर है, जंगला है, पैतृक निवास है, यानी हमारे पूज्य पिताजी ने इसे बनवाया था। दादाजी जिंदा थे तभी इसकी नींव रख दी गई थी और दादाजी हमारे नब्बे साल का जीवन व्यतीत करने के बाद उनका देहावसान हुआ था। यह धरोहर हमारे दादाजी के दादाजी के समय की है, यानी यह खजाना। तो दोस्तों, हमारा यह दरवाज़ा देख रहे हैं जिस पर अभी प्लास्टर नहीं हुआ है। यह दरवाज़ा हमारा पश्चिमी दरवाज़ा है और दरवाजे के ठीक सामने पैतृक कुआं है। एक दरवाज़ा पश्चिम तरफ, एक दरवाज़ा पूरब तरफ और एक जो मुख्य दरवाज़ा है वह है उत्तर तरफ, जिसमें एक चैनल गेट लगा हुआ है और सामने पीपल, पाकड़, बरगद यानी हरशंकरी का, हरिशंकरी का पवित्र वृक्ष है। जब जिला पंचायत सदस्य के रूप में मैं निर्वाचित हुआ था तो हरिशंकरी पिताजी ने रोपित किया था। आज वह विशाल वृक्ष के रूप में अक्टूबर 2010 में उसका रोपण हुआ था। आज विशाल वृक्ष के रूप में वह लोगों को ऑक्सीजन दे रही है। तमाम पक्षियां आती हैं, वहाँ उनका गेस्ट हाउस भी है। तो जेसीबी अपना काम लगातार करती जा रही है तथा देखिए कुछ वहां से धुआं जैसा निकल रहा है। खजाने की जानकारी हो गई है। धीरे-धीरे उसकी चमक भी आप देख रहे हैं। बरसों पहले, काफी पहले हमारे दादाजी, जैसा कि मैंने बताया, देखिए भीड़ बढ़ती जा रही है, निखिल हैं मोहल्ले के और तमाम लोग आ गए हैं और बहुत से लोगों ने नहीं जाना है कि यह सब हो क्या रहा है। कई लोगों ने कहा कि दुबे जी यह सब कौन सी खुराफात, कुछ लोगों ने कहा भैया जो उनके मन में आएगा वही करेंगे, मानेंगे नहीं वह। तो चलिए उनको जो चाह रहे हैं, देखिए झारखंड यादव जी हैं, हमारे अग्रज हैं, हमारे वरिष्ठ नेतृत्व करता रहे हैं। और यह दरवाज़ा जिसे आप देख रहे हैं आम की लकड़ी का है और पुराने समय का है। अब इस तरह के दरवाजे आपको नहीं दिखेंगे, इसमें सांकल भी है और फिर सामने पवित्र कुआं जो पूर्वजों का है। दोस्तों, हमारे पिताजी का देहावसान, यानी वह गोलोकवासी हुए लगभग तिरासी चौरासी साल की उम्र में। मेडिकल कॉलेज उन्हें पहुँचा दिया गया, मेडिकल के बच्चे उनसे सीखेंगे। हमारी माताजी भी अस्सी साल की उम्र में आ, उनका देहावसान हुआ, अंतिम सांस उन्होंने लिया, तो उन्हें भी काशी हिंदू विश्वविद्यालय के सर सुंदरलाल चिकित्सालय में पहुँचा दिया गया। यानी दोनों लोगों का देहदान था। मेडिकल के बच्चे उनके पार्थिव शरीर से चिकित्सीय गुणों को सीखकर सुयोग्य चिकित्सक बनेंगे। जेसीबी चालक से एक बार फिर मैंने अनुरोध किया कि एक बार देखा जाए कोई दुर्घटना न हो, नंबर एक। नंबर दो कि सुरक्षित पूर्वजों का खजाना निकले। वहाँ बताने वाले लोगों की भी कमी नहीं है, बता रहे हैं कैसे करना है, किधर से करना है। इधर हमारे भाई साहब भी खड़े हैं, हमारे बड़े भाई हैं श्री चंद्रभूषण दुबे जी। तो दोस्तों, खजाना निकलेगा, खजाना सुरक्षित निकलेगा, पूर्वजों की धरोहर को हम सुरक्षित निकालेंगे। खड़ंजा है जिसका भी नुकसान हुआ उसका भी, जिसे हम लोग बाद में लगवाएंगे। आ, कुछ ईंटें उसमें भी नुकसान हुई है, लेकिन सुरक्षित निकालना है खजाने को, पूर्वजों की धरोहर को किसी भी तरह चाहे जैसे हो संरक्षित करना है, सुरक्षित करना है, उन्हें प्रणाम करना है, और यही हमारा धर्म भी है।
बचाना है इसको। चलवाना था ना कि
तो दोस्तों, हमारे पूज्य पिताजी का नाम आपने जान लिया, श्री मार्कंडेय दुबे, जो नहीं रहे। आ, उनके पिताजी का नाम श्री राम अनंत दुबे और आ, हमारे परदादा जी का नाम यमुना दुबे। यमुना दुबे जी के पिताजी का नाम विश्वम्भर दुबे और उनके पिताजी का नाम महावीर दुबे। उनके महावीर दुबे के दो भाई थे, एक का नाम था केवल दुबे, एक का नाम था मेवल दुबे। तो मेवल दुबे के यहाँ से उनके परिवार के, उनके खानदान के हम लोग हैं और केवल दुबे के खानदान के हमारे पट्टीदार लोग हैं। तो इस तरह का कुर्सीनामा हमारे दादाजी ने बताया था, फिर पिताजी ने बताया। अब हमारे भाई साहब को स्मरण है, मुझे भी स्मरण है। तो यह हमारी कौन सी पीढ़ी होगी बताइएगा। जैसे हम हम लोग हैं, हमारे पिताजी, दादाजी, उनके पिताजी, उनके दादाजी और उनके पिताजी। तो और फिर हमारे दोनों भाइयों में दिनकर हैं, जिनके जिन्हें हर्ष कहते हैं। और फिर आ, हमारी हमारे भाई साहब की चार बेटियों में आ, दो बेटियों की शादी हो गई है, आंचल हैं, श्वेता हैं, और उन दोनों लोगों के बच्चे हैं। और फिर उसके बाद साक्षी हैं, साक्षी उत्तर प्रदेश पुलिस में है, तत्पश्चात सृष्टि हैं। तो ऐसे जो पीढ़ियां हैं उसके बारे में हमने बताया। तो दोस्तों, यह बुलडोजर सपनों का बुलडोजर, अतीत को याद करने वाला बुलडोजर, पूर्वजों की धरोहर को सम्मान पूर्वक सजाने और संवारने वाला बुलडोजर।
चल गिली।
दोस्तों, वीडियो लंबा होगा इसलिए इसे हम दो पार्ट में करेंगे। खजाना निकलेगा, खजाने को हम दिखाएंगे भी। इसे जिसे जो कहना होगा, यह पागलपन का लक्षण है अथवा अपने अतीत को, अपने संस्कारों को पुनर्जीवित करने और सजाने का एक अपना स्वभाव है, जिसे जो भी कहना होगा, लेकिन खजाना निकलने वाला हो, निकलने वाला है। वीडियो लंबा होगा इसलिए इसका उपसंहार यही करते हैं, आगे दिखाएंगे कि खजाना कैसे निकल रहा है। दोस्तों, मैं हूं ब्रजभूषण दुबे, विनम्रता के साथ हमारा प्रणाम स्वीकार करें।